निज निज बल सबको भाखा, पर पार जाए में संशय राखा। जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। ये कथा उस समय की है जब भगवान हनुमान, अंगद जी, जामवंत जी और भी अनेकों वानर समुद्र तट पर ये खड़े होकर के विचार कर रहे थे कि लंका में कैसे जाए कोई, क्योंकि त्रिकूट पर्वत जिस पर लंका बसी है और जहाँ पर वो लोग खड़े थे वहाँ से कुल सौ योजन दूरी थी जिसे पार करना था। अब जैसे कि आप सभी जानते हैं कि रामायण में जिन भी वानरों का उल्लेख हुआ है वो सभी वानर किसी न किसी देवता की संतान थे, किसी न किसी देवता का अंश थे। हनुमान जी को अधिक प्रसिद्धि इसलिए मिली हुई है क्योंकि वो रुद्र अवतार थे, नहीं तो उनके अलावा भी सुग्रीव सूर्यदेव के अवतार थे, विश्वकर्मा के अंश थे नल नील, आर्यमा के अंश थे अंगद। इस तरीके से सभी जो मानव वानर थे वो किसी न किसी देवता के अंशभूत ही थे। तो उनके अंदर इतना सामर्थ्य था कि वो लंबी दूरी को तय कर सके, बिना खाए पिए रह सके, इस तरीके की विद्याएं वो लोग जानते थे। आप लो, लोगों में से बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे कि सुग्रीव जो उस समय पर वानर राज थे, जो बाली के जाने के बाद में वानर अध्यक्ष या वान, वानर अधिपति बने थे, ये कह लीजिए, इन इन्होंने अपने एक तंत्र की रचना की थी जिसे आज के समय में भी सुग्रीव तंत्र कहा जाता है। तो ये सभी ये वानर जो थे ये तंत्र विद्याएं जानते थे, ये वानर मायावी विद्याएं जानते थे, ये सब कुछ जानते थे। तो इसीलिए रामायण में तुलसीदास जी कहते हैं कि जिस समय लंका जाने के ऊपर विचार हो रहा था उस समय सभी अपने बलाबल की थाह लगा रहे थे कि किस में कितना बल है, कौन कितना जा पाएगा, कितना नहीं जा पाएगा। तो उस समय पर ये दोहा हमें मिलता है कि निज निज बल सब कोई भाखा, पार जाए में संशय राखा। यानी कि अपना अपना बल तो सभी बखान कर रहे हैं कि मैं पचास योजन चला जाऊंगा, मैं साठ योजन चला जाऊंगा, मैं सौ योजन चला जाऊंगा, लेकिन वापस आने में वो सभी सशंकित हैं। <clears throat> तो जामवंत जी कहते हैं हनुमान जी से कि आप अपना बल क्यों नहीं बता रहे, यहाँ पे सभी अपना अपना बल बता रहे हैं और जो अतुलित बल धाम है वो मौन है, ऐसा कैसे? तो हनुमान जी कहते हैं कि जिसके पास में अपना बल है वो बता रहा है, लेकिन मेरे पास तो अपना कोई बल ही नहीं है, मैं क्या बोलूँ? तो बोलते हैं कि अरे हनुमान जी, आप कैसी बात कर रहे हैं, आप अतुलित बल के धाम हैं, आपके अंदर अतुलित बल है। तो बोलते कि हाँ ये बात सही है, हैं तो हम धाम, हमारे अंदर अतुलित बल है। बोले तो फिर किस बात का संशय है आपको कि आप इसे पार नहीं कर सकते? तो वो बोले कि पार तो कर लेंगे, लेकिन मेरे अंदर जो अतुलित बल है जिसकी आप बात कर रहे हो, इसका स्वामी मैं नहीं हूँ, ये मेरा नहीं है, ये किसी और का है। आज अब जामवंत जी को थोड़ा सा अचंभा हुआ। तो पूछते कि कैसे, किस प्रकार से? तो बोले कि अगर किसी मकान में कोई सामान रखा हुआ है तो उस सामान का जो स्वामित्व है वो किसके पास होगा, मकान के पास होगा या वो मकान जिस व्यक्ति का है वो उसका होगा? तो निश्चित रूप से वो मकान के अंदर अगर कोई सामान है, उदाहरण के रूप में अगर मेरे घर में कुछ रखा हुआ है, तो उस सामान का स्वामी भी तो मैं ही हुआ ना, वो मकान थोड़ी ना है। तो उसी प्रकार से हमारे अंदर जो अतुलित बल है उसके स्वामी हम नहीं हैं, वो हमारे अंदर रख तो दिया गया है, लेकिन उस पर हमारा कोई अधिकार नहीं है। एक विवरण मिलता है जिसमें हनुमान जी की शक्ति का वर्णन किया गया है। ऐसा कहा जाता है कि दस हज़ार गजों में, यानी कि दस हज़ार हाथियों में जितना बल होता है, उतना बल एक दिग्गज में होता है, दिशा के हाथी में। ऐसे दस हज़ार दिग्गजों में जितना बल होता है, उतना बल इंद्र के ऐरावत में होता है। दस हज़ार ऐरावतों में जितना बल होता है, उतना बल देवराज इंद्र में होता है। और दस हज़ार इंद्र में जितना बल होता है, उतना बल हनुमान जी की कनिष्ठिका उंगली के नाखून में होता है। तो ये विवरण हमें मिलता है हनुमान जी के बल के बारे में। तो बोले कि आप अतुलित बलधारी हैं, आपके अंदर अतुलित बल है, लेकिन आप कह रहे हैं कि ये आपका नहीं है, तो फिर ये किसका है? तो बोले कि अतुलित बल इस समस्त सृष्टि में केवल एक का ही है, और वो है प्रभु श्री राम। उनके अलावा दूसरा कोई भी नहीं है जो अतुलित बलधारी हो। तो उनके अंदर अतुलित बल है और हमने प्रभु राम को बिठा रखा है अपने हृदय में, इसीलिए हम अतुलित बल धाम हैं। हम धाम हैं, हम मकान हैं, हम स्वामी नहीं हैं उस बल के। और जब तक मालिक की इच्छा नहीं होगी, स्वामी की आज्ञा नहीं होगी, तब तक मैं उस बल का प्रयोग नहीं कर सकता। तो बोले कि राम जी में अतुलित बल कैसे है? किसी ने देखा है? बोले हाँ देखा है। किसने देखा? तो जयंत ने देखा है, इंद्र का पुत्र जयंत। जयंत गया था जब भगवान श्री राम की परीक्षा लेने के लिए, उसने माता सीता के मस्तक पर चोंच से प्रहार किया था कौवा बन करके। भगवान श्री राम ने एक एक तिनके को अभिमंत्रित करके उसे राम बाण में परिवर्तित करके उसके पीछे ऐसा छोड़ा कि वो तीनों लोग चौदह भुवनों में चक्कर काटता हुआ वापस भगवान श्री राम के पास में आया और उस समय पर भी भगवान राम उसे बचा नहीं पाए, उसकी आंख फूटी गई थी। तब जयंत से पूछा भगवान राम ने कि क्या देखने आए थे? बोले कि प्रभु आपका बल देखने आए थे। देख लिया? हाँ। कितना बल है मुझमें? तो जयंत वहाँ पर ये वचन बोलता है कि अतुलित बल अतुलित प्रभुताई, यानी कि भगवान राम के अंदर जो है वो अतुलित बल है। तो हनुमान जी कहते हैं कि इस प्रकार से हमने राम जी को अपने हृदय में बिठा बिठा रखा है। तो हमारा जो बल है, हम जो है, हम अतुलित बल धाम हैं, अतुलित बल धारी नहीं है। तो अब तो जामवंत जी सोचते हैं कि कुछ तो करना पड़ेगा, उठाना तो पड़ेगा, इनको जगाना तो पड़ेगा। तो उन्होंने सोचा कि कोई व्यक्ति जब ऐसे नहीं जागता है तो प्रशंसा से फूलता है, प्रशंसा से उसको बोलते ना कि जब किसी की तारीफ़ की जाती है तो वो फूल जाता है खुशी के मारे, मतलब अकड़ जाता है। तो जामवंत जी हनुमान जी को बोलते हैं, कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। संसार में ऐसा कौन सा कार्य है जो भगवान आपसे नहीं हो सकता? हनुमान जी कुछ नहीं बोले, चुपचाप पड़े हुए। जामवंत जी को लगता कि प्रशंसा कम हुई है। तब वो कहते हैं कि पवन तनय बल पवन समाना, आपका बल जो है आपके पिता के तुलनात्मक है, आपका बल आपके पिता पवन देव के समान है। प्रशंसा पुरखों तक जाने लगे तो आदमी को थोड़ा बहुत प्रभाव हो ही जाता है, लेकिन वो तब भी नहीं जगे, क्योंकि कारण है इसके पीछे। देखिए, जैसे टीवी में दिखाया जाता है कि हनुमान जी की शक्तियों को याद दिलाया गया, उसके बाद वो चले गए लंका पार करने के लिए, उठ गए। चीज़ें इतनी सरल नहीं होती, छोटी छोटी बातों के बहुत गूढ़ रहस्य होते हैं, बहुत गूढ़ मतलब होते हैं। जैसे कि आप सभी लोग इस श्लोक को पढ़ते होंगे, अतुलित बल धामम हेम शैलावदेहम, लेकिन कभी किसी ने सोचा है कि अतुलित बल धाम का मतलब क्या है? नहीं सोचा है। मैंने भी नहीं सोचा था, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं भी नहीं, मैंने भी इसके बारे में नहीं सोचा था। लेकिन उनकी कथा सुनने के बाद मुझे ये पता चला कि हम शब्दों को जितनी गहराई से जानते हैं, हमारा ज्ञान उतना तीव्र होता है। इन चीज़ों को समझना पड़ता है, चीज़ों को जानना पड़ता है। इसीलिए मैं ये कथाएँ आप लोगों को बता रहा हूँ ताकि आप लोग भी चीज़ों को थोड़ा बहुत तरीके से समझ पाओ।
तो जब हनुमान जी की तारीफ़ की गई, उनके पुरखों तक की तारीफ़ की गई, हनुमान जी को तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। नहीं तो नॉर्मल इंसान क्या होता है कि मेरे पिता की छाती चौड़ी हो गई तो मैं तो वो बड़ा खुश हो जाता है इस बात पे, लेकिन हनुमान जी को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तब जामवंत जी ने सोचा कि अब क्या किया जाए, ये तो उठ ही नहीं रहे। तब उन्हें थोड़ा सा जब वो दिमाग लगाते हैं तो वो सोचते हैं कि क्या पता भगवान राम के नाम से उठ जाए। हनुमान जी को राम जी से अत्यधिक प्रेम है, उनके भक्त हैं, अनन्य भक्त हैं, क्या पता उनके नाम से उठ जाए। तब वो हनुमान जी को कहते हैं, राम काज लगी तव अवतारा। और फिर हनुमान जी के लिए कहा जाता है कि सुनत ही भय हूँ पर्वताकारा। राम काज लगी तव अवतारा, सुनत ही भय हूँ पर्वताकारा। यानी कि जब हनुमान जी को ये बोला गया कि राम जी के कार्य के लिए आपका अवतार हुआ है, उनके लिए आपका जन्म हुआ है, तो हनुमान जी कहते हैं कि जब मालिक को ज़रूरत है तो उन्हीं का तो बल है, ले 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 लेते हैं, क्या दिक्कत है। तो उसके बाद वो अपना पर्वताकार जो स्वरूप है उसको धारण करते हैं और उसके बाद सिंहनाद करी बारह ही बारह, बार बार फिर वो सिंहनाद करने लग जाते हैं। उफान पे बिल्कुल हनुमान जी का जो जोश है वो उफान पे चढ़ जाता है बिल्कुल। लील ही ना लांघ ही जल ने दिखा रहा कि इस, इस समुद्र को मैं लांघ जाऊँ, ये मेरी लीला मात्र है। सहित सहाय रावण ही मारा, रावण को उसके समूल वंश के साथ ख़त्म कर दूँ। त्रिकुट पर्वत को उखाड़ करके यहाँ ले आऊँ जहाँ पे राम जी हैं, ताकि सुगमता से वो उसे मार सकें। ये बातें हनुमान जी कहते हैं, ये बड़ाई के लिए नहीं कहते। इसमें वो ये बोलते हैं कि मुझे अपने बल का बखान करने की ना आवश्यकता है, ना ही मेरा ऐसा स्वभाव है कि मैं अपने बल का वर्णन करूँ, लेकिन आप लोगों का संशय दूर हो, जो अभी आप थोड़ी देर पहले बखान कर रहे थे कि मैं ये तो कर सकता हूँ लेकिन ये नहीं कर सकता, उसके संशय के निवारण के लिए मैं अपने बल का एक छोटा सा उदाहरण आप लोगों को प्रस्तुत करता हूँ। तो हनुमान जी कहते हैं कि मैं इस संपूर्ण पृथ्वी की पूर्ण परिक्रमा करके और उसके बाद बिना थके दोबारा उसकी परिक्रमा के लिए जा सकता हूँ। सूर्य के ढलने से पहले सूर्य को जा करके स्पर्श करके वापस पृथ्वी पर लौट सकता हूँ और उसी अवधि में दोबारा छू सूर्य को छूने के लिए जा सकता हूँ। ये समुद्र मुझे अपनी शक्ति के सामने केवल एक सरोवर प्रतीत हो रहा है। इस प्रकार के सहस्त्रों समुद्र यदि एक सीधी रेखा में भी हों तो भी मैं उन्हें एक छलांग में नाप सकता हूँ। रावण क्या, रावण तो बहुत छोटी चीज़ है, रावण के संपूर्ण वंश का मैं नाश कर सकता हूँ अकेले, बिना किसी की सहायता के।
त्रिकुट पर्वत को उखाड़ करके जिस पे रावण की राजधानी बसी हुई है, उस उस राजधानी को उखाड़ करके राम जी के चरणों में ला कर रख सकता हूँ ताकि वो उसको सुगमता से उसका वध कर सके। बेकार में राम जी को लंका जाना पड़ेगा, उसमें कष्ट होगा, लेकिन ये काम मैं कर सकता हूँ। तो जामवंत जी से पूछते हैं कि प्रभु आप बताइए मुझे कि अब करना क्या है। तो जामवंत जी कहते हैं कि हनुमान जी इतना कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, अभी हमें जो आदेश मिला था आप केवल उसकी पूर्ति करिए। लंका जा कर के माता का पता लगाइए, उनको भगवान श्री राम का समाचार दीजिए, उनका कुशल क्षेम ज्ञात करिए और वापस आइए, प्रभु हमारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। अब जामवंत जी ने सोचा कि इनको अगर इनके इनको अगर बोलेंगे कि इतना सा करना है तो उतने इतने का उतना वो अपने आप ही कर लेंगे। तो बोले कि इसके लिए हमको निश्चिंत रहना होगा, ये अपना कार्य पूरा कर ही लेंगे। और आप सभी लोग जानते हैं कि जब हनुमान जी गए थे लंका में तो वहाँ पर उन्होंने क्या कारनामे किए थे, उसके बारे में किसी और कथा में चर्चा करेंगे। अभी इस कथा को मैं यही समाप्त करूँगा और इस कथा से आपको क्या समझ में आया आप लोग मुझे वो बताइएगा। जय श्री महाकाल। आप सभी लोगों को बाबा की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे।